Welcome to my YouTube channel Englishhub 99। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं यूपी बोर्ड के क्लास टेन का इंग्लिश सब्जेक्ट का प्रोज सेक्शन में chapter number one. Chapter number one का नाम है The Enchanted Pool. एन्चेंटेड का मीन्स होता है जादुई, पूल का मीन्स होता है तालाब, जादुई तालाब। इसको राइट किए हैं श्री Raj Gopalachari ने। यह पाठ महाभारत से लिया गया है और यह तब की कहानी है जब पांडवों को, पांचों पांडवों को तेरह साल का अज्ञातवास दिया, अज्ञातवास दिया जाता है। तो उसी दौरान युधिष्ठिर को प्यास लगती है और अपने भाइयों को कर, एक एक करके एक तालाब के पास भेजते हैं और उस तालाब में यक्ष मौजूद रहते हैं जो वास्तव में यमराज रहते हैं, जो दिखाई नहीं देते हैं, और उन लोगों से पूछते हैं कि मैं प्रश्न जो पूछ रहा हूँ पहले उसका जवाब दीजिए, तब मैं आपको पानी पीने दूंगा। लेकिन इनके भाई ने उन्हें जवाब नहीं दिया और वैसे ही पानी पीने की कोशिश किए। अंत में युधिष्ठिर जाते हैं और यक्ष के सभी प्रश्नों का जवाब देते हैं और यक्ष से खुश हो जाते हैं, उनको आशीर्वाद देते हैं और बाद में गायब हो जाते हैं। मतलब कुल मिलाकर ये करना चाहिए, यक्ष का, यम युधिष्ठिर का परीक्षा लेना चाहते थे। चलिए हम कहानी को टेस्ट के माध्यम से समझते हैं। अबाउट द लेसन, अबाउट का मीन्स बारे में, द लेसन मतलब पाठ, पाठ के बारे में। हमारा मेन टेस्ट यहीं से स्टार्ट होता है। दिस लेसन, यह पाठ, इज एन एक्सट्रैक्ट, लिया गया है फ्रॉम द महाभारत, यह पाठ महाभारत से लिया गया है। It reflects the character of Yudhishthira. Reflects मतलब प्रकाश डाला गया, करेक्टर चरित्र, यह इसमें युधिष्ठिर के चरित्र पर प्रकाश डाला गया है। द धर्मराज, जिनको धर्मराज, जो वह युधिष्ठिर थे वास्तव में धर्म की पालन करते थे, इसलिए इनको धर्मराज के नाम से जाना जाता था। हिज पेशेंस, उनके धैर्य की, काइंडनेस, दयालुता की, लव फॉर हिज ब्रदर्स, अपने भाइयों के प्रति प्रेम की, एंड और इंटेलिजेंस, बुद्धिमत्ता की। ही प्लीसेस यक्ष, वह यक्ष को खुश कर दिए थे। और यक्ष कौन थे? यमराज, जो यक्ष का रूप धारण करके उस तालाब में आए थे। ही प्लीसेस यक्ष, वह यक्ष को खुश कर दिए थे। By giving satisfactory answer to his questions. Satisfactory का मतलब होता है संतुष्टजनक, आंसर मतलब उत्तर। वह यक्ष को उनके संतुष्ट, उनके प्रश्नों का संतुष्टजनक उत्तर देकर उनको क्या कर दिए थे? संतुष्ट कर दिए थे। द यक्ष वाज प्लीज्ड, जो यक्ष थे खुश हो गए थे, विद युधिष्ठिर इम्पार्शियलिटी। इम्पार्शियलिटी का मीन्स होता है निष्पक्षता।
यक्ष युधिष्ठिर की निष्पक्षता से खुश हो गए थे। द यक्ष वाज यम, यक्ष कौन थे? यम, यम मतलब Yamraj, the lord of death, मृत के देवता। मतलब वास्तव में जो यक्ष थे मृत के देवता यमराज थे, जिनको यम बोला जाता। हु हैड टेकन, जो लिए थे द फॉर्म ऑफ यक्ष, जो यक्ष का रूप लिए थे, टू सी युधिष्ठिर, युधिष्ठिर को देखने के लिए, एंड और test his knowledge, test means परीक्षा लेने के लिए, हिज नॉलेज उनके ज्ञान की, उनके ज्ञान की परीक्षा लेने के लिए। Being satisfy with his answer, satisfy मतलब संतुष्ट हो जाते हैं, विद हिज आंसर मतलब युधिष्ठिर के आंसर से, वह उनके आंसर मतलब युधिष्ठिर के आंसर से सटी संतुष्ट हो जाते हैं। और अंत में होता क्या है, ही ब्लेस्ड हिम, ही किसके लिए आया, यक्ष के लिए आया। ही ब्लेस मतलब आशीर्वाद देते हैं, मतलब युधिष्ठिर को, वो उनको आशीर्वाद देते हैं एंड डिसअपियर्ड और गायब हो जाते हैं। मतलब अंत में जो यक्ष आए थे, यमराज आए थे यक्ष का रूप लेकर, वो युधिष्ठिर को आशीर्वाद देते हैं, उनसे खुश हो जाते हैं और लास्ट में गायब हो जाते हैं। चलिए हमारा मेन टेस्ट यहाँ से स्टार्ट होता है जो हमारे एग्जाम में आएगा। हम टेस्ट को जितना अच्छे से समझे रहेंगे वर्ड मीनिंग के साथ, उतना ही हमारे लिए बेहतर होगा एग्जाम में आंसर को याद करने में। युधिष्ठिर वेटेड, युधिष्ठिर ने इंतजार किया फॉर हिज ब्रदर्स, अपने भाइयों का, इन एंजाइटी चिंता में, चिंतित में या चिंता में, एंड थर्स्ट मतलब प्यास में। युधिष्ठिर चिंता में और प्यास में अपने भाइयों का क्या किए, इंतजार किए। वेटेड का मीन्स होता है इंतजार करना। Can they have fend have been subjected, subjected का मीन्स होता है अधीन होता है, बोलते ना इस सब्जेक्ट विषय के अधीन हो गए हैं, ये विषय विलासिता में लिप्त हो गए, वही चीज़ है। कैन पहले आया है, पाया है, इसका मतलब है क्वेश्चन स्वयं से पूछ रहे हैं। Can they have been subjected to a curse मतलब श्राप, क्या वे किसी श्राप के अधीन हो सकते हैं। आर या आर दे स्टिल, दे मतलब वे, स्टिल मतलब अभी भी, वांडरिंग अबाउट मतलब वांडरिंग अबाउट का मीन्स होता है इधर उधर घूमना, इन द फॉरेस्ट जंगल में, इन सर्च ऑफ वाटर पानी की खोज में। क्या वे अभी भी पानी की खोज में जंगल में इधर उधर भटक सकते हैं? इस सब बातें युधिष्ठिर बोल रहे हैं, मतलब स्वयं से बोल रहे हैं, मन में सोच रहे हैं। कैन दे हैव फेंटेड, क्या वे मूर्छित हो सकते हैं? फेंटेड का मीन्स होता है मूर्छित होना, मतलब युधिष्ठिर ये सब बातें स्वयं से, जैसे किसी के नहीं आते हैं उनके भाई तो वो मन में सोच रहे हैं ऐसा कहीं नहीं हो सकता है। कैन दे हैव फेंटेड, क्या वे मूर्छित हो सकते हैं? आर या डाइड ऑफ थर्स्ट, या प्यास से मर सकते हैं। डाइड मतलब होता है मरना, थर्स्ट मतलब प्यास, क्या वे पर प्यास से मर सकते हैं? Unable to bear these thought, unable मतलब असमर्थ हो जाते हैं, टू बियर सहन करने में, दीज थॉट इन विचारों को, मतलब मन में इन विचारों को सहन करने में क्या हो जाते हैं, असमर्थ हो जाते हैं। And driven by an overpowering thirst, और ड्रिवन मतलब खींचे चले जाते हैं, ओवर पावरिंग थर्स्ट तीव्र प्यास में, मतलब तीव्र प्यास में खींचे चले जाते हैं या व्याकुल हो जाते हैं। मतलब जब हमको प्यास लग जाती है तो हम तीव्र प्यास में खींचे चले जाते हैं, या हमको बहुत ज़्यादा प्यास लग जाती है He gave up, give up का सेकेंड फॉर्म होता है give up. He give gave up, वह छोड़ देते हैं, वेटिंग इंतजार करना, वह इंतजार करना छोड़ देते हैं। And started out to look for, look for का मीन्स होता है खोज में, हिज ब्रदर्स अपने भाइयों की खोज में चल देते हैं, एंड द पूल और उस तालाब की खोज में, अपने भाइयों की खोज में और उस तालाब की खोज में क्या कर देते हैं, अपने भाइयों की खोज में चल देते हैं और उस तालाब की खोज में, होपिंग आशा करते हुए या ऐसा करते हुए दैट कि ही माइट फाइंड दे, वो उनको खोज सकेंगे। इसके बाद हमारा टेस्ट यहाँ से है, युधिष्ठिर प्रोसीडेड, युधिष्ठिर आगे बढ़ते हैं इन द डायरेक्शन, उसी दिशा में हिज ब्रदर्स हैड टेकन, जिस दिशा को उनके भाइयों ने लिया था। प्रोसीड का मतलब होता है आगे बढ़ना, डायरेक्शन मतलब दिशा। युधिष्ठिर उसी दिशा में आगे बढ़ते हैं जिस दिशा में उनके भाई गए थे। एंड केप्ट ऑन, जारी रखते हैं, वॉकिंग चलना, थ्रू द ट्रैक, ट्रैक्स का मतलब होता है क्षेत्र से, full of wild bears, wild मतलब जंगली, बियर्स मतलब भालुओं से, मतलब उस क्षेत्र से चलना जारी रखते हैं जिसमें जंग, जो क्षेत्र जंगली भालुओं से क्या है, भरा हुआ है। अनस्पॉटेड डियर, चितकबरे हिरन से, बिग फॉरेस्ट बर्ड, बड़े बड़े जंगली पक्षियों से, टील तक he came upon a beautiful green meadow, तब वह एक हरे सुंदर हरे चारा गाह के पास आते हैं। तब वह किसके पास आते हैं, ग्रीन मतलब हरे होता है, मिडो मतलब चारा गाह होता है। तब वो एक सुंदर चारा गाह के पास आते हैं। Around a pool of clear water, मतलब उसी वहीं पास में एक स्वच्छ पानी का तालाब रहता है। बट लेकिन वेन ही सा, जब वह देखें हिज ब्रदर्स अपने भाइयों को लाइनिंग पड़े हुए, there like flag pole, there मतलब वहाँ, लाइक फ्लैग पोल्स का मीन्स होता है बांस के लट्ठे की तरह, मतलब जब अपने भाइयों को वहाँ बांस के लट्ठे की तरफ पड़े हुए देखते हैं। Unable to restrain his grief, unable का मीन्स असमर्थ हो जाते हैं, टू रिस्ट्रेन हिज ग्रीफ अपने दुख को रोकने में क्या हो जाते हैं, असमर्थ हो जाते हैं। ग्रीफ का मीन्स होता है दुख और रिस्ट्रेन का मीन्स होता है रोकना। ही लिफ्टेड हिज वॉइस, वह ऊंची आवाज़ में उठाते, ऊंची अपनी आवाज़ों को ऊंचा करते हैं, एंड वेप्ट और रोने लगते हैं। He touch the faces of Bhim and Arjun, वह भीम और अर्जुन के चेहरे को क्या करते हैं, स्पर्श करते हैं। टच मतलब होता है छूना, स्पर्श। आए जैसे कि दे ले सो स्टिल, जैसे कि वे बहुत शांत पड़े हैं, जैसे कि वे कैसे पड़े हैं, बहुत शांत। साइलेंट, वह शांत हो जाते हैं और मौर्न और विलाप करने लगते हैं। आगे क्या कर रहे हो, was this to be the end of all our vows, क्या हमारे सभी प्रतिज्ञाओं का यही अंत होना था। एंड मतलब अंत, ऑल अवर वोज मतलब प्रतिज्ञा, क्या यही हमारे सभी प्रतिज्ञाओं का अंत होना था। जस्ट तभी, वेन जब, आवर एक्साइल हमारा वनवास, इज अबाउट टू एंड जब समाप्त, समाप्त होने वाला।
त-, तभी जस्ट तभी जब हमारा वनवास लगभग क्या होने वाला है, समाप्त होने वाला है। You have been taken away, तुम लोग छोड़कर चले गए। इवन यहाँ तक कि द गॉड्स भगवान है फॉरसेकन बेसहारा छोड़ दिए मी मुझे इन माई मिसफॉर्चून दुर्भाग्य में। मिसफॉर्चून का मतलब होता है दुर्भाग्य। यहाँ तक कि भगवान ने मुझे इस दुर्भाग्य में मुझे क्या छोड़ दिए, बेसहारा छोड़ दिए। मिस फॉरसेकन मतलब मीन्स होता है बेसहारा छोड़ना। आए जैसे ही ही लुक्ड वह देखते हैं एट देयर माइटी लिम्स उनके शक्तिशाली भुजाओं को। लिम्स का मतलब होता है हाथ पैर मतलब दोनों, भुजा जिसको बोलते हैं। माइटी मतलब मीन्स का शक्तिशाली। जैसे ही वह उनके शक्तिशाली भुजाओं को देखते हैं, नाउ अब सो हेल्पलेस अब बहुत असहाय हैं। ही सैडली वंडर वह दुखीपूर्वक आश्चर्य करते हैं, हु कौन could have been powerful enough to kill them कौन इतना शक्तिशाली हो सकता है जो उनको मार सके। एनफ मतलब पर्याप्त रूप से, पावर का पावरफुल का मतलब शक्तिशाली, किल मतलब मारना। कौन इतना शक्तिशाली हो सके जो उनको मार सके।